मौसम किस चीज़ का है? मौसम है DSSSB का। DSSSB के एग्जाम्स हो रहे हैं दोस्तों, और जिसका सबसे ज़्यादा वेट है वो है PRT के एग्जाम का। और आप लोगों के माइंड में एक ही क्वेश्चन की DSSSB prt का लेवल कितना होता है, कितना सेफ स्कोर होता है, इसी को आज हम काफ़ी अच्छे से डिस्कस करेंगे। पहले तो मैं आपको यह बताऊंगा कि जो रेस होती है इसमें गला काट होती है, और ये जो गला काट रेस होती है दोस्तों, इसमें कौन सा ऐसा आंकड़ा है जिसको अगर आप छू लेते हैं ना, नौकरी तुम्हारी, इतने नंबर तुम्हारे आ जाते हैं, नौकरी तुम्हारी। लेकिन अगर इस नंबर से आप पीछे रह गए तो आप ऐसे देखोगे तो बहुत बच्चे आपसे आगे मिलेंगे। तो इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को जगाने वाला हूँ, आप लोगों को टाइम रहते ये बताने वाला हूँ कि आपको मिनिमम कितने नंबर चाहिए ही चाहिए। मुझे नहीं पता दोस्तों ये आप नंबर कैसे लोगे, मुझे नहीं पता दोस्तों आप अपने आप को कैसे यकीन दिलाओगे, लेकिन आपको इतने नंबर चाहिए ही चाहिए। इससे कम नंबर में दोस्तों आप DSSSB के अंदर, दिल्ली के अंदर DOE या MCD किसी भी एग्जाम को क्लियर करने की सोच नहीं सकते। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को शुरू करें उससे पहले आप लोगों को बता दूं, विप्लव सिंह नाम है मेरा, back To School चैनल आप देख रहे हैं। और पहली बार चैनल पर आए हो, नादान परिंदे हो, यानी कि दूसरे चैनल्स के हो, लेकिन पहली बार मुझे देख रहे हो तो सब्सक्राइब का बटन दबा लेना। ज़िंदगी में बहुत कुछ ऐसा आप लोगों को दे के जाऊँगा जिससे आपको कुछ ना कुछ सफलता तो मिलेगी ही। तो दोस्त आज की इस वीडियो में एक बात तो अपने दिमाग में ये डाल के चलो कि आप अगर सिर्फ सीटेट के एग्जाम को क्लियर करके ये सोचते हो कि आप DSSSB को भी इतनी आसानी से उड़ा लोगे, तो कहीं ना कहीं दोस्तों आप थोड़े से वहम के अंदर हैं, क्योंकि सीटेट का एग्जाम होता है क्वालिफाइंग, लेकिन ये होता है कॉम्पिटेटिव। यहाँ पर आपकी दौड़ आपसे नहीं है, आपकी दौड़ दूसरे लोगों से है। और DSSSB के एग्जाम की खास बात यह है दोस्तों कि इस एग्जाम की जितनी भी वैकेंसीज आई हैं, आप पास्ट में अगर देखोगे तो पिछली वैकेंसीज से पहले वाली वैकेंसीज पूरी भी फिल नहीं हुई थी। यानी इसका रीजन ये हुआ कि जो पार्ट बी होता है DSSSB के एग्जाम का, वो होता है कातिलाना। यानी कि पार्ट बी डिसाइड करता है कि आपकी जो है लिस्ट होगी वो कहाँ पर जाएगी, कितने नंबर्स तक जाएगी। पार्ट ए जो होता है दोस्तों, उसमें होते हैं सभी स्टूडेंट्स 19-20, यानी कि 5 सब्जेक्ट के अंदर जो स्कोरिंग होती है वो सबकी नेक टू नेक रहती है, लेकिन कौन आगे रहेगा और कौन पीछे रह जाएगा, इसको डिसाइड करने वाला फैक्टर कौन सा होता है? इसको डिसाइड करने वाला फैक्टर होता है पेडागोजी और साइकोलॉजी के 100 नंबर। और वो जो होता है सबसे ज्यादा प्रेडिक्ट नहीं किया जाने वाला, क्योंकि NIOS से आउट ऑफ सिलेबस अजीबो गरीब तरीके के टफ से टफ लैंग्वेज वाले क्वेश्चन आप लोगों से पूछे जाते हैं पेडागोजी और साइकोलॉजी में।
और अगर आप सीटेट की तैयारी को बेस बनाकर उसी लेवल का पढ़कर उन्हीं टीचर से उन एग्जाम्स को क्लियर करने की सोच रहे हो तो दोस्त आप लोग वहां पर काफी नर्वस फील करते हो कि यार ये तो पढ़ाई नहीं था, ये तो आउट ऑफ सिलेबस है। क्वेश्चंस वो आउट ऑफ सिलेबस नहीं देते, वो क्वेश्चंस का लेवल तगड़ा देते हैं। इस तगड़े लेवल में दोस्तों क्या आपको लगता है कि 200 नंबर में से 150 नंबर, 160 नंबर इतने आ जाएंगे? सीटेट जो होता है ना, वो आंखों के ऊपर पर्दा डाल देता है। अब ध्यान से सुनिएगा, पूरे यूट्यूब पे किसी ने ये नहीं कहा होगा। क्यों? क्योंकि सीटेट के अंदर आपके आ जाते हैं कितने नंबर, 150 में से 130 नंबर, 120 नंबर। दोस्तों जिस स्टूडेंट के सीटेट में 120 नंबर आ जाते हैं 150 में से, वो 120 नंबर 120 नंबर अगर 200 में से भी ले लेगा तो DSSSB में उसका सिलेक्शन हो जाएगा। यानी कि 120 नंबर 150 में से जिसके आ जाते हैं वो उतने ही नंबर 200 में से ले ले तो उसके कदम चूमेगी नौकरी। तो दोस्तों 120 नंबर वो जादुई आंकड़ा है, अगर आपने वो पार कर लिया तो आप सरकारी मास्टर बनेंगे, इसकी गारंटी है। अब दोस्तों ये 120 नंबर सुन के आपको थोड़ी सी तसल्ली आ गई होगी कि सीटेट वालों के 120 आ जाते हैं तो DSSSB वालों के नहीं आएंगे क्या? नहीं आते हैं। यही बात आपको समझनी है। DSSSB का लेवल दोस्तों बहुत खतरनाक है। इसके लिए आपको कड़ी मेहनत करनी पड़ेगी, 4 से 5 महीने, दिन के अंदर 6 से 7 घंटे। और इसका जो असर आप देखेंगे वो यही होगा कि आपने अगर 120 नंबर के लायक अपने आप को कर लिया तो 70,000 के चेक पर साइन मारोगे तुम। ये बात मेरी याद रख लेना। अब ये तैयारी कैसे करनी है और कितने घंटे पढ़ना चाहिए, उसके लिए नेक्स्ट वीडियो देखनी पड़ेगी। इस वीडियो के अंदर मैं आपको यही बताने आया था कि कितने नंबर आपको चाहिए, 120 नंबर चाहिए। यही तुम्हारा टारगेट है, यही मेरा टारगेट है। अगर तुम सोचते हो नहीं आ सकते तो मैं कहता हूं तुम्हारे आ सकते हैं। कैसे आ सकते हैं? 5 महीने मेरे साथ मिलकर मेहनत करो, खून पसीना बहाएंगे और तब तुम्हारे नंबर आएंगे। इस बात को गांठ मार लो दोस्तों, जो मेहनत होती है उसके सामने कोई नहीं टिकता, कुछ नहीं टिक सकता। आपकी मेहनत ही आपको सफलता दिलाती है। और दोस्तों सही दिशा में आगे बढ़ना। तो दोस्तों सही दिशा में आगे बढ़े, चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक का बटन भी दबा दें, मुझे अच्छा लगेगा। क्योंकि दोस्तों मैं तो आपसे बहुत प्यार करता हूं, आप भी करते हैं, ये कैसे पता लगेगा? जब लाइक कमेंट करोगे। और कहते हैं ना, जब प्यार दो तरफा हो तब इश्क करने में भी मजा है। तो दोस्तों।